Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों सबसे पहले तो यार उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। आप लोग का एग्जाम्स भी काफी नजदीक आ चुका है सेमेस्टर का, तो उम्मीद करता हूं कि हमारे जितने भी वीडियोस हम बना रहे हैं physics, chemistry, maths and biology हमारे प्यारे इलेवेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए, उम्मीद करता हूं कि आप अच्छी तरीके से कॉन्सेप्ट को क्लियर कर रहे होंगे और खुद का भी थोड़ा सा सेल्फ प्रैक्टिस कर रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, अगेन आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं आज इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स वन जो सब्जेक्ट है हमारा, जैसा कि आप जानते हैं हमने जो चैप्टर नंबर टू है जिसका नाम है ट्रिगोनोमेट्री पार्ट वन, इसकी शुरुआत कर दी। आज दूसरा लेक्चर है और कंटिन्यूस हम मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों के लिए वीडियोस आ रहे हैं। बायोलॉजी बहुत अच्छा चल रहा है, तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं हमारे, फिजिक्स के ऑलमोस्ट तीन चैप्टर होने वाले हैं, मैथ्स टू के भी एक चैप्टर हो गया, मैथ्स वन का दूसरा चैप्टर चल रहा है, केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर। तो यार हर एक चीज आ रहे हैं अच्छी तरीके से, ठीक है। थोड़ी मोड़ी अगर कुछ चीजें हो जा रही होगी तो आप मुझे कॉमेंट करके बता दीजिए, हम लोग आपके लिए और ज्यादा मेहनत करेंगे। और जैसा मैंने आपसे एक चीज़ का डिमांड किया था दोस्तों, आप जस्ट एक दिन पहले, आज ये जो वीडियो आप देख रहे होंगे जिस दिन ये गया है उसके एक दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, ठीक है ना, सम इंपॉर्टेंट डिस्कशन एक वीडियो का टॉपिक था। उसमें मैंने आपसे एक बात कही थी, यार आपने अभी तक हमारे चैनल के थ्रू जितना भी अच्छी तरीके से पढ़ाई किया, चाहे आप नौवीं से पढ़े हो, एट्थ से पढ़े हो, टेंथ में पढ़े हो या फिर इलेवंथ स्टैंडर्ड में पहली बार पढ़ रहे हो, तो मुझे आप लोग से फीडबैक चाहिए, ठीक है ना। फीडबैक मतलब क्या कि यार आपने हमारे चैनल के थ्रू कैसा पढ़ाई किया, आपको क्या हेल्प हुआ, आपके पहले कितने परसेंटेज आते थे, अभी कितने परसेंटेज आ रहे हैं, ठीक है। साथ ही में आपको कितना बेनिफिट हुआ इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियल। बहुत सारे लोग का फीस बच रहा है, बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज करते हैं कि सर हम ट्यूशंस जाना छोड़ दिए, वहां से हमारा पैसा बच रहा है। कुछ पेरेंट्स भी मुझसे बात करते हैं, बोलते हैं मुझे thank you कहते हैं कि सर आपके वजह से हमें कहीं बाहर फीस नहीं देना पड़ रहा है, काफ़ी ज़्यादा पैसा बचता है उनका भी, तो मुझे काफ़ी खुशी होती है। तो मैं एक आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारा ये ईमेल आईडी है जो हमने स्पेशली क्रिएट किया है हमारे आप सभी बच्चों के लिए एंड बाकी लोग के लिए, पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए, अदर टीचर्स के लिए, contact with J R zero one at the rate Gmail dot com. इसमें करना क्या है आप लोग को, अगर आपको ऐसा लगता है कि यार हमारे चैनल के थ्रू आपको अच्छा लगा है, पढ़ाई करके आपका कुछ भी सुधार हुआ है, बेनिफिट मिला है, तो आप बस एक छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड कीजिए, एक से दो मिनट का, बहुत बड़ा नहीं चाहिए, सिर्फ नॉर्मली अपना मोबाइल फोन आगे चालू कीजिए, फ्रंट कैमरा, एंड उसको देख के बस दो चार लाइन आपको बोलना है कि आप लोग को आपका नाम क्या है, आप किस शहर से बिलोंग करते हो, ठीक है, आप कौन से स्टैंडर्ड में हो, और उसके बाद आपको किस कितना हेल्प हुआ JR Tutorials से पढ़ के, जेन्युइनली अच्छा तो अच्छा, बुरा तो बुरा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप मुझे इस ईमेल आईडी पे मेल भेज दीजिए, आप लोग का जो वीडियो के फॉर्म में फीडबैक रहेगा मेरे को मिल जाएगा। उसके बाद हमारे चैनल पे अगर आप लोग का बहुत अच्छा लगा मुझे फीडबैक, उसमें से शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और उसमें से बहुत सारे बच्चों का हमारे चैनल के ऊपर हम ये वीडियोस डिस्प्ले करेंगे ताकि हर बच्चा देख पाए, ठीक है, आप लोगों को भी देख पाओ। तो हमारा जो, जो शॉर्ट्स वाला चैनल है, जे आर शॉर्ट्स करके आप जानते होंगे, नया चैनल है, उस पर ऊपर हम लोग डालेंगे ये वीडियोस, आपके फीडबैक वीडियोस को। तो प्लीज शेयर जरूर से करना, आप सभी का मुझे इंतजार है आपके मेल का। मेल में जाओगे, वीडियो को ऐड कर लेना, वीडियो पहले रिकॉर्ड करके फिर अटैचमेंट में वीडियो को ऐड कर लेना। बहुत सारे बच्चे का मेल आ रहा है लेकिन अटैचमेंट में वीडियो ऐड करना भूल जा रहे हैं, तो वीडियो को ऐड करना, अटैचमेंट में जाके किसी को पूछ लेना, अगर आपको मेल भेजने नहीं आता है तो वो आपकी हेल्प कर देगा, ठीक है, आपके पेरेंट्स या फिर भाई बहन।
साथ ही में मुझे आप Instagram पे फॉलो कर सकते हो और उम्मीद करता हूँ जरूर से आप मुझे मैसेज करोगे और वहां पे जाके हम बातें कर पाएंगे, आपसे जो भी आपका प्रॉब्लम है डिस्कस कर पाएंगे, ठीक है। तो ये तो बात हो गया पर्सनल लेवल का, उम्मीद करता हूँ ये चीज फॉलो करेगा। तो चलिए आज लेक्चर नंबर टू है ट्रिग्नोमेट्री वन का, तो हमें आज क्या पढ़ना है, आज बहुत सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। जैसे कि आप जानते हैं पिछला लेक्चर पूरा कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड था, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में बताया था, बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली थी लेक्चर नंबर वन तक। लेकिन आज हमारा लेक्चर नंबर टू है, दूसरा लेक्चर इस चैप्टर का, इसमें क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं that is angle of measure. अब एंगल ऑफ मेजर होता क्या है इसको समझो पहले। अब देखो आ, हमने इसके पहले नाइन्थ में टेंथ में बहुत बार हमने मैथ्स पढ़ा हुआ है और टेंथ में आपने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा होगा, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्री एक ऐसा चैप्टर था जिसमें एंगल्स का ही खेल था, because we know that the trigonometry is nothing but the angles. कोई भी ट्रायंगल के अंदर एंगल्स और उसके साइड का ही खेल है, उसके ऊपर ही फॉर्मूलेस बेस होते हैं और वही फॉर्मूलेस के ऊपर हमने एग्जांपल जो है वो सॉल्व करना होता है। तो हमें ये जो वैल्यूज होते हैं जैसे साइन थीटा का वैल्यू, कॉस थीटा का वैल्यू, tan theta हो गया, कॉट थीटा हो गया, सेक थीटा हो गया, कोसेक थीटा, ये टोटल छह ट्रिग्नोमेट्रिकल वैल्यूज होते हैं। तो हर एक एंगल पे इनके क्या वैल्यूज आते हैं, साइन जीरो का वैल्यू क्या होगा, कॉस जीरो का वैल्यू क्या होगा, ये सभी जो वैल्यूज है वो कैसे निकाले जाते हैं और आपको कैसे लर्न करना है, ये सभी चीज इस वीडियो में बताने वाला हूं। और अगर आप ये वीडियो को पूरा एंड तक देख लेते हो ना तो कोई भी एंगल्स के अंदर आपको तकलीफ लाइफ टाइम नहीं होगी, क्योंकि अगर आप ये वीडियो देख लोगे तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट भी समझेगा, प्लस आप इस चीज को ना लाइफ टाइम रिमेंबर भी रख सकते हो और कैसे रखना ये मैं आपको बता दूंगा, करेक्ट है। ध्यान से देख लेना वीडियो को एंड तक, और ये वीडियो जैसे हो जाएगा फिर एक्चुअल में खेल शुरू होगा। लेक्चर नंबर थ्री से एग्जाम्पल ही एग्जाम्पल्स आएंगे, प्रैक्टिस सेट शुरू होगा, यानी आपका एक्सरसाइजेस शुरू हो जाएंगे। तो अच्छी तरीके से कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लो आज के इस वीडियो के थ्रू, ठीक है। चलो तो सबसे पहले हम बात करेंगे that is angle of measure zero degree. अब जीरो डिग्री की बात करेंगे, जीरो डिग्री पे क्या होता है, आपने नाइन्थ में कुछ याद किया होगा तो आपको पता होगा कि साइन जीरो का जो वैल्यू होता है वो जीरो होता है। साइन जीरो का जो वैल्यू होता है ये आपने पढ़ा है, इसको मुझे बताने की जरूरत नहीं, ये आपने याद किया हुआ है ऑलरेडी, नाइन्थ में आपने टेंथ में पढ़ा होगा। तो साइन जीरो जीरो होता है, कॉस जीरो वन होता है, ठीक है। लेकिन अगर मुझे एंगल निकालना है तो साइन जीरो का वैल्यू मुझे पता है, कॉस जीरो का वैल्यू पता है, लेकिन मैं tan zero का वैल्यू निकाल सकता हूं क्या? ठीक है, tan zero का वैल्यू मुझे पता है कि tan theta is nothing but the sine theta by cos theta. तो अगर मुझे tan zero का वैल्यू निकालना है, tan zero degree का वैल्यू निकालना है, तो sine zero degree divide by cos zero degree कर सकता हूं मैं। तो अगेन साइन जीरो डिग्री का वैल्यू कितना है मेरे पास, जीरो है, यानी कि tan zero degree is nothing but sine zero degree का वैल्यू है जीरो एंड cos zero का जो वैल्यू है वो है हमारे पास वन। तो जीरो अपॉन वन कितना होता है दोस्तों, जीरो होता है, वन जीरो का जीरो। तो हम लोग बोल सकते हैं कि tan zero degree का जो वैल्यू आ जाएगा वो भी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, करेक्ट है, सिंपल है। तो साइन थीटा मुझे पता था, मतलब साइन जीरो मुझे पता था, साइन जीरो जीरो होता है, कॉस जीरो वन होता है, लेकिन अब मुझे एक और पता चल गया कि tan zero का वैल्यू भी क्या होता है, जीरो होता है, करेक्ट है। इस प्रकार निकाल सकते हैं। देखो ये जितने भी फॉर्मूले से आपस में इंटरलिंक है, जैसे मैंने पहले लेक्चर में आपको बहुत सारे फॉर्मूले पढ़ाए थे कि साइन जीरो कहां से, साइन थीटा क्या होता है, कॉस थीटा क्या होता है, tan theta का फॉर्मूला क्या होता है, cosec, cotec, cot and sec, ये सभी चीज का क्या होता है, ये मैंने ऑलरेडी डिस्प्ले आपको किया हुआ है और आपको पूरा पूरा समझा चुका हूं लेक्चर नंबर वन में। इसके लिए बोल रहा हूं जाके देख लेना, जिन्होंने नहीं देखा है पहला लेक्चर इस चैप्टर का, जाके जरूर देखे। अब कॉसेक जीरो की मैं अगर मैं बात करूं, समझो इसको थोड़ा सा, कॉसेक जीरो की मैं बात करूं, कॉसेक का मतलब क्या होता है, one upon sine, one upon sine होता है, तो कॉसेक जीरो निकालना है मतलब वन अपॉन साइन जीरो, तो वन अपॉन साइन जीरो का वैल्यू कितना है मेरे पास, जीरो है, तो one upon zero is nothing but what, वन अपॉन जीरो का मतलब क्या होता है, जीरो नहीं, वन अपॉन जीरो कभी भी जीरो नीचे आ जाता है तो वो बन जाता है नॉट डिफाइंड, यानी कि इंफिनिटी। तो हम लोग बोल सकते हैं इसका जो वैल्यू है हम लोग क्या बोल सकते हैं, नॉट डिफाइंड या फिर इंफिनिटी बोल सकते हो। वो सिंबल आपको पता ही है ना, सिंबल इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, that is cosec zero degree is nothing but इस प्रकार का जो सिंबल होता है इसको इंफिनिटी बोलते हैं, करेक्ट है, क्या बोलते हैं, इंफिनिटी। तो कॉसेक जीरो का वैल्यू नहीं निकाल सकते, नॉट डिफाइंड है, करेक्ट, समझ में आ गया। वैसे सेक का वैल्यू मुझे पता है, सेक का मतलब क्या होता है, वन अपॉन कॉस जीरो, ठीक है, वन अपॉन कॉस होता है, तो वन अपॉन कॉस का वैल्यू मुझे पता है वन, तो one upon one is nothing but one. तो हमारा सेक जीरो का वैल्यू आ गया कितना, sec zero degree is nothing but one. तो हमारे पास सेक का भी फॉर्मूला आ गया, सेक जीरो डिग्री का वैल्यू वन होगा। वैसे कॉट का, कॉट किसका अपोजिट होता है, टेन का, ठीक है, तो cot zero is nothing but one upon tan zero, ठीक है, टेन जीरो डिग्री। तो टेन जीरो डिग्री अभी अभी निकाला है मैंने, जीरो है तो वन अपॉन जीरो, ठीक है ना, तो वन अपॉन जीरो हो जाएगा। तो टेन जीरो जीरो आ रहा है तो कॉट जीरो क्या हो जाएगा, इंफिनिटी, उल्टा होता है ना उसका, ये क्या हो जाएगा, इंफिनिटी। समझ में आ गया। तो ये टोटल छह वैल्यू हमने निकाल दिया। तो उसी प्रकार बहुत सारे अलग अलग एंगल पे हम आपको निकालेंगे। ये तो बेसिक चीज था, जीरो डिग्री पे कैसे निकालते हैं। वैसे जीरो के बाद आ जाता है थर्टी डिग्री, ठीक है ना, सिक्सटी डिग्री है, करेक्ट है, नाइनटी डिग्री, वन एटी डिग्री, ऐसे there are so many angles in which हम लोग को क्या करना है, ये सभी के वैल्यूज निकालने हैं। तो हम बेसिकली क्या निकालेंगे, साइन कॉस और टेन ही निकालेंगे, क्योंकि साइन कॉस और टेन अगर आपको पता है तो बाकी तीन भी इजीली निकल जाते हैं। तो हम लोग आपको जितने भी एंगल्स है अभी थर्टी डिग्री का, सिक्सटी डिग्री का, नाइंटी डिग्री का, चाहे वन एटी डिग्री हो, एक सौ बीस डिग्री हो, ये सभी के हम लोग साइन जीरो का मतलब साइन का वैल्यू, कॉस का वैल्यू और टेन का वैल्यू आप लोग को कैलकुलेट करना सिखाएंगे और उसको लर्न करना भी सिखाएंगे। क्योंकि अगर आप वो आप सीख जाओगे, कैलकुलेट करना सीख जाओगे, लर्न रखना सीख जाओगे ना, तो बाकी कॉसेक सेक और ये क्या है, फॉर्मूला डालना है और वैल्यू निकालना है। क्योंकि अगर आपको ये तीन पता थे तभी तो आपने निकाला ना ये, तो पहले तीन पता है तो बाकी तीन भी इजीली निकल जाते हैं। और यही तो खास बात है हमारे ट्रिगोनोमेट्री की। समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, सबसे पहले यहाँ पे बोल रहा है angle of measure of 90 degree और पाई बाई टू, 90 डिग्री और पाई बाई टू। तो हमें एक चीज पता है दोस्तों कि साइन 90 डिग्री का जो वैल्यू होता है दोस्तों वो वन होता है, ये हमें पता है। साइन 90 डिग्री का जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, वन होता है, और कॉस 90 डिग्री का वैल्यू होता है जीरो, ठीक है। यहां पे कैसे पता लगेगा, अब देखो एग्जांपल के तौर पे समझ लो, समझ लो कि मेरे पास एक क्वाड्रेंट है, क्वाड्रेंट सिस्टम है ये वाला, ठीक है। इसके बीच में मैं क्या करता हूं, एक सर्कल ड्रॉ करता हूं। थोड़ा सा ध्यान से देखना ये चीज, ये आपको आगे भी बहुत काम आने वाला है, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझो। अब जैसे कि मैंने बोला कि 90 डिग्री मतलब क्या होता है, यही एंगल हो जाएगा 90 डिग्री, मतलब इस पॉइंट पे। तो अगर मैं पॉइंट P समझू इसको, तो मुझे बताओ x का वैल्यू कितना है, x का वैल्यू यहां पे क्या है, दैट इज जीरो, ठीक है, x का वैल्यू जीरो एंड, uh, जो आपका y का जो वैल्यू है, ठीक है ना, y का जो वैल्यू है वो क्या मानूंगा मैं, वन।
ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो y कंपोनेंट होता है वही साइन होता है और जो x कंपोनेंट होता है वही x होता है, कॉस होता है, ये हम लोग को पता है, ये हमने बहुत पहले से सीखा हुआ है। तो इसके लिए हमारा साइन 90 का वैल्यू आ गया 1 और कॉस 90 का वैल्यू आ गया 0। ये समझा कैसे आया? ये तो ऐसे भी याद था हम लोग को, लेकिन अगर आप पूछोगे कि सर कैसे आया वो बताओ, तो यहाँ से आया। बहुत सिंपल प्रोसेस है कि 90 यहाँ पे, तो आप देखोगे कि अगर क्वाड्रेंट के हिसाब से देखोगे तो ये जो x का वैल्यू है वो 0 है, y का वैल्यू 1 है, और x represent cos and y represent sine, ये आप जानते होंगे बहुत अच्छी तरीके से, करेक्ट है। तो आ गया साइन 90 का वैल्यू 1 और कॉस 90 का वैल्यू 0। अब अब मुझे इसी चीज से टेन का वैल्यू अगर निकालना है तो मुझे बताओ टेन 90 का वैल्यू क्या आ जाएगा, that is sine 90 upon cos 90, ठीक है ना। तो साइन 90 मेरे पास 1 है, कॉस 90 मेरे पास 0 है, तो 1 upon 0 is nothing but what, tan 90 का जो वैल्यू मुझे मिलेगा वो क्या मिलेगा, नॉट डिफाइन यानी इंफिनिटी। तो टेन 90 का वैल्यू हमने निकाल लिया। तो sine 90 is 1, cos 90 is 0 and tan 90 is infinity. इस प्रकार से हम लोग वैल्यू जो है वो निकाल सकते हैं, करेक्ट है। अब टेन आ गया, साइन कॉस टेन आ गया, उसके बाद आप क्या निकाल सकते हो, कॉसेक निकाल सकते हो, कॉट निकाल सकते हो और सेक निकाल सकते हो। तो ये आप लोग के लिए मैं छोड़ रहा हूं कि आप लोग बाकी जो रिमेनिंग वैल्यू है क्या, दैट इज सबसे पहले साइन का अपोजिट कॉसेक, तो कॉसेक का 90 का वैल्यू क्या आएगा वो आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। उसके बाद आपका कॉस का अपोजिट होता है सेक, तो सेक 90 का वैल्यू क्या आएगा वो आपको निकालना है, और टेन का अपोजिट होता है कॉट, तो कॉट 90 का वैल्यू क्या आएगा। तो ये आप लोग के लिए छोटा सा टास्क है, बस कुछ नहीं, फॉर्मूला अपने पास है ही, बाकी तीन पता है, बाकी तीन भी इजीली निकल जाएंगे। तो ये हो गया 90 वाला कि हम लोग कोई भी चीज का मेजरमेंट 90 डिग्री के यानी पाई बाय टू के हिसाब से कैसे निकाल सकते हैं, समझ में आ गया। अब एक और कंडीशन, अगला कंडीशन आपको याद रखना है, समझ लो आपको 120 डिग्री के लिए निकालना है। 120 डिग्री आप जानते हो, एक सर्कल अगर मेरे पास है, ये मैंने ऑलरेडी पहले से बना रखा ताकि टाइम हमारा बच सके। ये हमारे पास सर्कल है, क्वाड्रेंट सिस्टम यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये जो एंगल है ये आप देख पा रहे हो, ये हमारा 120 डिग्री है, मतलब यहां से लेके यहां तक जो पार्ट गया है ये मेरा कितना है, 120 डिग्री रिप्रेजेंट कर रहा है। लेकिन इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, अगर इसमें आप ध्यान से देख पा रहे होंगे तो यहां पे ना एक ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है, दिस, दिस पार्ट, ये जो पार्ट है ना, ये एक ट्रायंगल हमें बनता हुआ नजर आ रहा है, इतना पार्ट। ये ट्रायंगल को हमने नाम क्या रखा है, पीओक्यू, तो या फिर ओपीक्यू बोल लो। तो ट्रायंगल ओपीक्यू जो है, यहां पे आप देखोगे ये तो मेरा 90 डिग्री है परपेंडिकुलर, करेक्ट है। ये 120 है तो ये बचा हुआ कितना होगा दोस्तों, 60 होगा, क्योंकि टोटल 180 होता है ना, स्ट्रेट लाइन 180 होता है, तो ये 120 है तो ये 60 होगा, तो ये कितना हो जाएगा 30, समझ में आ रहा है। तो ये 30, ये 60 और ये 90, मतलब ये क्या रिप्रेजेंट करेगा हमें, 30 60 90 डिग्री ट्रायंगल थ्योरम रिप्रेजेंट करेगा। और एक चीज हम जानते हैं कि साइड अपोजिट, ठीक है, साइड अपोजिट टू 60 डिग्री क्या होता है, हमने पढ़ा है कि नहीं ज्योमेट्री में, 10 standard geometry, side opposite to 60 degree is nothing but root three by two of hypotenuse. तो root three by two of hypotenuse मतलब जो पीक्यू का जो वैल्यू रहेगा, साइड अपोजिट टू 60 डिग्री क्या है, पीक्यू है, तो पीक्यू का जो वैल्यू रहेगा वो रूट थ्री बाई टू रहेगा, मल्टीप्लाई बाय हाइपोटेनियस कितना है, 1 है, 1 का मैंने लिया हुआ है रेडियस सर्कल, तो 1 है ना, तो यहाँ पे root three by two multiply by one is nothing but what, root three, मतलब पीक्यू का वैल्यू कितना आ रहा है, रूट थ्री बाई टू।
यहां से O और P का वैल्यू कितना है, रेडियस है, दैट इज वन, ये हमारे पास पता है। हम लोग क्लियर कट बोल सकते हैं कि जो पॉइंट P आ रहा है मेरा, बताओ ये वाला पॉइंट जो P दिख रहा है आपको, ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, सेकंड क्वाड्रेंट में, जिसमें हमारा जो कोऑर्डिनेट्स का वैल्यू होता है वो माइनस प्लस होता है, करेक्ट है, यही होता है। पहले क्वाड्रेंट में प्लस प्लस होता है, दूसरे क्वाड्रेंट में माइनस प्लस होता है, ये हम जानते हैं, ठीक है। तो माइनस प्लस है यानी कि एक्स का कंपोनेंट माइनस रहेगा और, अ, वाई का कंपोनेंट प्लस रहेगा। इसका मतलब एक्स जो मेरा कंपोनेंट है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे, यहाँ पे अगर एक्स का जो कंपोनेंट है ये टोटल कितना है मेरे पास, टोटल वन है, तो उसका आधा that is minus one by two, minus रहेगा वो भी, समझ में आ रहा है। और वाई का कोऑर्डिनेट तो ऑलरेडी निकाला हुआ है मैंने, दैट इज पीक्यू का वैल्यू, पीक्यू का वैल्यू कितना है, रूट थ्री बाई टू, मतलब मुझे मिल गया वैल्यू, एक्स को, एक्स का वैल्यू माइनस वन बाई टू है, वाई का वैल्यू थ्री बाई टू है। एक्स क्या रिप्रेजेंट करता है, कॉस को रिप्रेजेंट करता है, तो कॉस 120 यानी जो निकालना है हमें 120 निकालना है ना, तो कॉस 120 जो एक्स रिप्रेजेंट करता है उसका वैल्यू क्या आ गया, माइनस वन बाई टू, और वाई क्या रिप्रेजेंट करता है, साइन रिप्रेजेंट करता है, तो वाई मतलब साइन 120 कितना आ गया, रूट थ्री बाई टू। तो इसके हिसाब से हम लोग क्या बोल सकते हैं कि मेरा sine 120 is equal to root three by two और cos 120 is equal to minus one by two. तो टेन कितना आएगा, sine 120 degree upon cos 120 degree, tan निकालना है मुझे, तो साइन 120 डिग्री कितना है दोस्तों, रूट थ्री बाय टू है, अपॉन साइन, uh, कॉस 120 डिग्री कितना है, माइनस वन बाय टू, तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा root three by two multiply by minus two by one, this two this two will get cancel, तो कितना बचेगा हमारे पास, माइनस रूट थ्री बचेगा। मतलब मेरे पास जो tan 120 का जो वैल्यू है, कोई पूछेगा आपको कि tan 120, जैसे tan आपको पता है tan 0 कितना होता है, tan 30 कितना होता है, tan 60 क्या होता है, वो आपने अभी अभी देख लिया इसके पहले जितने भी हमने देखा, tan 90 आपने निकाल लिया इंफिनिटी, इसके पहले हमने देखा कि tan 0 0 आया था, ठीक है ना, ये हमने देख लिया है, ठीक है ना, और बाकी 30 और 60 तो ऑलरेडी हमने टेंथ तक पढ़ाई किया था। लेकिन ये जो एक्स्ट्रा है ना 90 के आगे की चीज वो हम लोग इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं, बाकी तो आपको 0, अ, 30 degree, 45 degree, 60 degree, 90 degree ये ऑलरेडी हमने पढ़ लिया है टेंथ स्टैंडर्ड तक ट्रिग्नोमेट्री इसके अंदर। लेकिन अब जो ट्रिग्नोमेट्री आप पढ़ रहे हैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, इसमें आप आगे के एंगल्स भी देखोगे, 90 के आगे का 120 एंगल देखोगे, उसके बाद 180 डिग्री देखोगे, 270 डिग्री देखोगे, 360 डिग्री देखोगे, ये सभी देखोगे। समझ में आ रहा है दोस्तों, आगे के भी एंगल्स आएंगे। तो ये tan 120 डिग्री का वैल्यू हमारे पास कितना आ रहा है, माइनस रूट थ्री आ रहा है, ये आपको लर्न करके रख लेना है, करेक्ट है, समझ में आ गया कैसे आया, बिकॉज ऑफ साइन का वैल्यू जो आ रहा है 120, साइन 120 रूट थ्री बाई टू होता है, कॉस 120 होता है माइनस वन बाई टू, तो ये भी आपको रिमेंबर रखना है। कैसे आया, क्या आया, सब चीज बता दिया मैंने, क्लियर है, समझ में आ गया। अब अगला एंगल 120 के बाद समझ लो मैं लेता हूं 180, ठीक है। देखो एंगल ऑफ मेजर 180 डिग्री, 180 डिग्री कैसे आएगा आप जानते हो, आप पूरे सर्कल में 180 डिग्री मतलब यहां से लेके यहां तक का एंगल आधा होता है ना 180 डिग्री। तो मुझे एक बात बताओ कि यहां तक जो वो पहुंचा तो पी का वैल्यू कितना आएगा, यहां पे समझ लो ये मेरा पॉइंट पी है, तो पी का वैल्यू आधे पे कितना आएगा, इस पॉइंट पे कितना आएगा। यहां पे क्या होता है दोस्तों, इस क्वाड्रेंट में एक्स का वैल्यू माइनस वन होता है और वाई पे क्या देखोगे, वाई का वैल्यू क्या है उसी लाइन पे ना, एक्स के लाइन पे ही है, मतलब वाई का वैल्यू जीरो। तो इस इन शॉर्ट मेरा एक्स का वैल्यू माइनस वन है और वाई का वैल्यू जीरो है, करेक्ट है। एक्स का वैल्यू यहाँ पे क्या है, माइनस वन है और y का वैल्यू जीरो है, तो x क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा कॉस को, तो कॉस 180 डिग्री कितना हो जाएगा, x का वैल्यू क्या है माइनस वन, तो कॉस 180 का वैल्यू आ गया माइनस वन, और y रिप्रेजेंट करता है साइन, तो साइन 180 का value y is equal to zero आ गया, ठीक है। तो हम इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं कि साइन 180 जीरो होता है, कॉस 180 माइनस वन होता है। टेन का निकालना है तो अगेन साइन 180 degree divide by cos 180 degree कर लो, ठीक है ना। उसके बाद साइन 180 का वैल्यू जीरो है, कॉस 180 का वैल्यू होता है माइनस वन, ठीक है। माइनस वन मल्टीप्लाई बाय जीरो करोगे तो आ जाएगा जीरो, तो यानी कि टेन क्या निकालना है आपको, टेन एक सौ अस्सी निकालना है ना, तो ये टेन एक सौ अस्सी, tan one eighty degree is equal to क्या आएगा जीरो, तो टेन एक सौ अस्सी का वैल्यू कितना आता है जीरो। वैसे आप बाकी का निकाल लो, कॉस निकाल लो, सॉरी कॉसेक निकाल लो, कॉट निकाल लो और सेक निकाल लो। ये फॉर्मूले साइन कॉस और टेन पता चल गया तो कॉट कॉसेक और सेक आप निकाल सकते हो, करेक्ट है, समझ में आ गया। तो इस प्रकार आप 180 डिग्री का भी एंगल्स लर्न रख सकते हो और याद सकते हो, और अगर आपको कोई पूछेगा सॉल्व करके दिखाओ तो इस प्रकार आप सॉल्व करके भी दिखा सकते हो। समझ में आ गया, पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट चल रहा है दोस्तों, पूरा एकदम एमएचटी लेवल का, एकदम नीट लेवल, अपना जेडब्ल्यू लेवल का, ठीक है ना। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, खासकर ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में एमएचटी और या आपके बेसिक कॉन्सेप्ट जो आगे आप पढ़ोगे हमारे Maharashtra Board के हिसाब से, ये भी आपको बहुत यूजफुल होने वाला है। एक और एंगल ले रहा हूं 270 डिग्री, 270 डिग्री सोचो, ठीक है। अब 270 कहां से शुरुआत होगा, यहां से शुरुआत होगा जीरो, इधर 90, 180, फिर यहां तक आएगा 280। मुझे एक बात बताओ, ये वाले लाइन तक आया तो ये वाले लाइन तक मुझे बताओ एक्स का वैल्यू कितना है, ऑब्वियसली जीरो है ना, यही लाइन पे है तो एक्स तो जीरो ही हुआ, लेकिन ये लाइन पे है तो वाई का वैल्यू क्या आएगा, निगेटिव, क्योंकि इस क्वाड्रेंट में वाई क्या होता है, माइनस वन होता है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। तो इसका मतलब x मेरा जीरो है, y माइनस वन है, तो x रिप्रेजेंट करता है किसको, कॉस को, तो कॉस 270 कितना हो जाएगा, x का वैल्यू कितना है, जीरो है, तो कॉस 270 भी क्या होगा, जीरो ही होगा। समझ में आ रहा है, कॉस 270 क्या होगा, जीरो होगा। उसी प्रकार y माइनस वन है तो y रिप्रेजेंट करता है साइन को, तो साइन 270 कितना होगा, माइनस वन। समझ में आ गया कितना सिंपल है। अब tan 270 निकालना है, मतलब sine 270 degree divide by cos 270 degree कर लो। साइन 270 डिग्री कितना निकालना है हमने, माइनस वन, कॉस कितना है, जीरो है, तो zero minus one upon zero is nothing but not defined, मतलब tan 270 डिग्री का जो वैल्यू है वो है नॉट डिफाइंड, मतलब इंफिनिटी। समझ में आ रहा है क्या है, इंफिनिटी। समझ में आ गया कितना सिंपल है। तो 270 का वैल्यू भी हमने निकाल लिया। अब चलो 360 का निकाल के दिखाते हैं, ठीक है। क्या है next, angle of measure 360 degree, 360 मतलब पूरा का पूरा सर्कल, 360 मतलब पूरा का पूरा सर्कल, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे एक सेंटर पॉइंट होगा, ठीक है। अब पूरा सर्कल मतलब कहीं से भी स्टार्ट करो आप, ठीक है ना, कहीं से भी अगर आप स्टार्ट करो दोस्तों, यहीं से स्टार्ट करता हूं मैं, तो 360 मतलब ये पूरा घूम के यहीं पे आ गया, पूरा घूम के यहीं आ गया, तो ये एंगल कितना है, जीरो डिग्री है। ये एंगल कितना है दोस्तों, जीरो डिग्री है, और ये एक्चुअल में 360 डिग्री भी है, मतलब जीरो डिग्री भी वही खत्म हो रहा है, 360 डिग्री भी खत्म वही हो रहा है। तो इसका मतलब बोल सकते हैं कि 360 डिग्री और जीरो डिग्री ये दोनों के दोनों क्या होंगे, को टर्मिनल होंगे, एक ही जगह पे खत्म हो रहे हैं। तो इसका मतलब जो भी जीरो डिग्री का फंक्शन रहा होगा, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो भी जीरो डिग्री के लिए रहा होगा, सेम 360 के लिए भी रहेगा। तो हमारा साइन जीरो एक्चुअली था जीरो, तो साइन 360 भी जीरो ही रहेगा। कॉस जीरो डिग्री वन था तो कॉस 360 भी वन ही रहेगा। समझ में आ गया? तो दो जीरो के लिए जो भी वैल्यू था वो सेम 360 के लिए लागू होता है। इसका मतलब अगर मुझे tan 360 का वैल्यू निकालना है, tan 360 का अगर मुझे वैल्यू निकालना है तो अगेन मुझे क्या करना पड़ेगा, साइन 360, साइन 360 को कॉस 360 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो साइन 360 हमारे पास कितना है दोस्तों, जीरो है, जीरो अपॉन वन हो जाएगा, तो zero upon one is nothing but zero. तो मतलब tan 360 डिग्री का जो वैल्यू मेरे पास आएगा वो आएगा कितना दोस्तों, वो आएगा जीरो। समझ में आ गया? तो टेन का निकाल लिया, वैसे कॉस, कॉट और सेक आप निकाल सकते हो। समझ में आ गया? तो जितने भी एंगल्स थे मेन में, चाहे वो जीरो था, उसके बाद हमने 90 देखा, 180 देखा, 120 भी देखा, ठीक है, 270 देखा और 360 देख लिया। ये सभी एंगल के मेजरमेंट्स कैसे आते हैं, क्यों आते हैं और क्या रीजन है आने का और कौन कौन सा वैल्यू आता है, ये सभी चीज हमने एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे तरीके से जो कॉन्सेप्ट है ना, कॉन्सेप्ट का भी कॉन्सेप्ट आप समझा रहा हूं, पूरा क्लियर हो गया होगा। अब आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट चीज। ये हो गया 360 का पूरा खत्म। अब यहाँ पे थोड़ा सा बात करेंगे कि ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं नेगेटिव एंगल्स के लिए क्या होता है। ये तो ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं। नेगेटिव एंगल्स के लिए साइन माइनस थीटा का वैल्यू माइनस साइन थीटा हो जाता है, कॉस माइनस, ये लर्न रखो पूरा, मतलब जरूरी नहीं है इसको कैसे आया वो आपको ज्यादा जानना है, ये ऑलरेडी मैंने पढ़ाया है, तो आप खाली इतना लर्न रखो, याद रखो कि sine minus theta minus sine theta होता है, कॉस माइनस थीटा कॉस हो जाता है। मतलब साइन नेगेटिव रहेगा तो साइन नेगेटिव ही रहेगा, कॉस नेगेटिव रहेगा तो उसको पॉजिटिव कर देता है, कॉस पॉजिटिव हो गया, देखो कॉस थीटा हो गया, माइनस का साइन हट गया। टेन माइनस थीटा रहेगा तो टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस, तो कोई भी वैल्यू अगर एक नेगेटिव है तो हमारा टेन भी नेगेटिव आएगा, तो साइन हमारा नेगेटिव है ना, तो साइन अपॉन कॉस करूंगा तो minus sine upon cos theta, मतलब माइनस तो रहेगा ही, मतलब tan minus theta is again क्या रहेगा, माइनस टेन थीटा रहेगा, ठीक है, माइनस टेन थीटा। वैसे कॉट माइनस थीटा, कॉट का मतलब क्या होता है, वन अपॉन टेन होता है, तो ये माइनस टेन रहेगा तो ये भी हो जाएगा माइनस कॉट थीटा। सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का उल्टा होता है, तो अगर कॉस मेरा पॉजिटिव है, ठीक है, तो ये भी मेरा क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, that is sec theta. Cosec minus theta किसका है, वन अपॉन साइन है, तो साइन माइनस है तो ये भी माइनस रहेगा, that is minus cosec theta. तो ये वैल्यूज बस आपको लर्न रख लेना है और कुछ नहीं, ये आपको काम आएंगे जैसे जैसे अभी आगे एग्जांपल्स हम लोग सॉल्व करवाएंगे आप लोग को, तो ये बहुत ईजी लगने वाला है आप सभी को, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट कुछ एग्जांपल्स है बेसिक वाले, ये आपको मैं सॉल्व करवाऊंगा क्योंकि उसके बाद तो हम लोग को ये वीडियो को स्टॉप करना है और अगले लेक्चर जैसे आएगा उसमें हम पूरा का पूरा एक्सरसाइज सॉल्व करवाने वाले। थोड़ा समझते हैं, theta is equal to thirty degree दिया हुआ है, ठीक है। थीटा कितना दिया हुआ है दोस्तों, थीटा हमें देखो यहाँ पे ध्यान से, theta is equal to thirty degree दिया हुआ है, तो मुझे एक बात बताओ, थीटा थर्टी है तो टू थीटा कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री, ठीक है। हमारा यहाँ पे मैं लेफ्ट हैंड साइड ले रहा हूं जिसका नाम है sine two theta, sine two theta का वैल्यू ले रहा हूं। बताओ मुझे साइन टू थीटा मेरा एलएचएस है ना, ये एलएचएस है मेरा और ये राइट हैंड साइड है, तो एलएचएस मैंने लिया साइन टू थीटा, इसको मैं सॉल्व करूंगा तो साइन टू थीटा का वैल्यू कितना है, सिक्सटी डिग्री, तो मुझे बताओ साइन सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, sine sixty is nothing but root three by two, ये आप जानते हो, तो ये हो गया रूट थ्री बाय टू, इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, समझ में आ गया। अब नेक्स्ट मैं ले रहा हूं मेरा राइट हैंड साइड, राइट हैंड साइड मेरे लिए क्या है, two sine theta cos theta, ये मेरे लिए राइट हैंड साइड है, is equal to two sine theta मतलब थर्टी है, तो two multiply by sine thirty degree multiply by cos theta का वैल्यू कितना है थर्टी डिग्री, ठीक है, is equal to two multiply by sine thirty कितना होता है दोस्तों, वन बाई टू होता है, और कॉस थर्टी कितना होता है दोस्तों, रूट थ्री बाय टू होता है। ये आप जानते हो ना, अभी तो आप पूरा अच्छे तरीके से लर्न हो गया होगा। ये टू ये टू कैंसिल, मतलब कितना बच रहा है अगेन यहाँ पे मेरे पास कितना बच रहा है, रूट थ्री बाय टू बच रहा है। यानी कि आपने जो राइट हैंड साइड लिया two sine theta cos theta, उसका वैल्यू भी रूट थ्री बाय टू आया, और जो आपने लेफ्ट हैंड साइड लिया साइन टू थीटा, इसका वैल्यू भी रूट थ्री बाय टू आ रहा है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि from equation number one and two, ये दोनों ही इक्वेशन से आप देखोगे तो जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है जिसका नाम है साइन टू थीटा, इसका वैल्यू भी रूट थ्री बाई टू है, और जो मेरा राइट साइड है जिसका नाम है two sine theta cos theta, इसका वैल्यू भी रूट थ्री बाई टू है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, और लास्ट में हमारा फेवरेट डायलॉग लिखेंगे हेंस प्रूव्ड। हमने ये प्रूव करके दिखा दिया कि ये दोनों इक्वल है, ये दोनों इक्वल है। क्यों है? क्योंकि दोनों के value root three by two आ रहे हैं। करेक्ट है, समझ में आ गया? तो ऐसे एग्जांपल्स कई सारे आएंगे एग्जाम्पल में, एग्जाम में और आपके एक्सरसाइजेस में, तो हम सभी चीज को सॉल्व करवाएंगे, आपको कोई चिंता नहीं करना है। एक और एग्जांपल करा देता हूं इवैल्यूएट वाला, इसको देख लो, समझ लो, समझ लो आपको इसका वैल्यू निकालना है। तो कॉस थर्टी का वैल्यू कितना होता है, देखो कॉस थर्टी है, कॉस थर्टी का वैल्यू कितना होता है दोस्तों, रूट थ्री बाई टू होता है। Cos thirty is nothing but root three by two, ये सब वैल्यूज याद रहने चाहिए एकदम मुंह पे। कॉस सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, ठीक है, प्लस साइन थर्टी का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, और साइन सिक्सटी का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू। समझ में आ रहा है, यही वैल्यू होता है। सॉल्व करते हैं इसको फटाफट से, सॉल्व करते हैं। देखो ये हो जाएगा root three by four, root three by four हो गया, बीच में प्लस ये हो जाएगा रूट थ्री बाय फोर, दोनों सेम है, नीचे सेम है ना, दोनों दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो नीचे डिनोमिनेटर में फोर आएगा, लेकिन ये root three plus root three कितना होता है, एक रूट थ्री प्लस दो रूट, एक रूट थ्री प्लस एक और रूट थ्री, मतलब टू रूट थ्री, ठीक है। तो ये टू और ये टू टू ज़ा फोर, मतलब कितना बच रहा है, ऊपर रूट थ्री बच रहा है, नीचे टू बच रहा है, तो हमारा आंसर कितना आ गया root three by two. This is the final answer. तो ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े, आज ये तो आपको सिंपल पूछा है थर्टी सिक्सटी डिग्री का, लेकिन एग्जाम में और आपके एक्सरसाइजेस में बड़े बड़े आएंगे, टू सेवेंटी, वन एटी, ऐसे कई सारे वैल्यूज आएंगे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के, वो सभी चीज हम पढ़ने वाले हैं, कैसे सॉल्व होगा, क्या होगा। ये तो बहुत बेसिक था, बहुत सिंपल था, इतना सिंपल मुश्किल से आएगा आपको, लेकिन आने वाले टाइम में ये जो हम लोग अभी लेक्चर बाय लेक्चर चल रहे हैं, आज दूसरा खत्म हुआ, आज तीसरा आएगा इसके बाद, लेकिन बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोग पढ़ाने वाले हैं दोस्तों। आपको मजा तो आ गया होगा, उम्मीद करता हूं पूरा कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर हमारे साथ बने रहोगे, हर चीज मैथमेटिक्स, मतलब बोलोगे ना मैथमेटिक्स इज वेरी सिंपल, आपको ऐसा फील होगा, ठीक है। चलो फिर आज का वीडियो इसी के साथ समाप्त करते हैं। Thank you so much guys for watching this video. लेकिन अगले लेक्चर का वेट कर लेना, एक्सरसाइज सॉल्व करवाने वाला हूं और ऐसे कई सारे टफ टफ एग्जांपल भी आप लोग को कराऊंगा। ये तो बहुत सिंपल था, आगे और टफ टफ आने वाले हर चीज करा देंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पर, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.